स्वागत है आपका मेरे चैनल में। मेरा नाम है पूनम। कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज का जो वीडियो है बहुत ही यूज़फुल होने वाला है और बहुत ही काम का होने वाला है। देखिए, हम सभी के घर में इस तरीके की सिलाई मशीन होती है जिसमें कि कई बार धागा फंस जाता है, जाम हो जाती है, बहुत भारी चलने लग जाती है या फिर बहुत आवाज़ करती है। तो ये जो दिक्कतें होती हैं इनसे हम लेडीज़ बहुत डर जाती हैं और हम लोग सोचते हैं कि हमारी मशीन ख़राब हो गई है, हम मैकेनिक को देने के लिए जाते हैं। लेकिन आज की जो वीडियो है बहुत ही यूज़फुल होने वाली है। इसमें मैं इन्हीं चीज़ों का सॉल्यूशन बताऊंगी जिससे कि आपकी जो ये दिक्कतें हैं सारी सॉल्व हो जाएंगी और आगे भी ये दिक्कतें नहीं आएंगी। मेरी ये मशीन काफ़ी साल पुरानी है, कम से कम तेरह चौदह साल पुरानी है, जिससे कि मैं रेगुलर यूज़ करती हूँ। और ये जो टिप और ट्रिक जो मैं आज बताने वाली हूँ आपके साथ, ये मैं इस मशीन में करती हूँ। और हम लोग जो लेडीज़ हैं, हम लोग जो गृहिणियाँ हैं, वो डर जाती है कि हमारी मशीन के साथ ये क्या हो रहा है। तो इस सारी चीज़ों का सॉल्यूशन मैं इस वीडियो में बताने वाली हूँ। अगर वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। और हाँ, अगर ज़्यादा ही पसंद आती है वीडियो तो लाइक के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फिर ज़्यादा बातें नहीं करते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहली बात यह है कि जब भी आप मशीन को यूज़ कर रहे हैं या फिर इसे यूज़ करके रख रहे हैं तो इसको साफ़ ज़रूर करें, क्योंकि अगर हम इसे कवर में भी रखते हैं ना तब भी इसमें धूल मिट्टी आ जाती है। तो टाइम टू टाइम अपनी मशीन को जब भी आप यूज़ करने के लिए मशीन को निकाल रहे हैं तो सबसे पहले उसे साफ़ कर लें, क्योंकि इसमें जो मिट्टी होती है ना वो जम जाती है और हम जैसे जैसे काम करते हैं वो सब इन होल से वो अंदर चली जाती है। ठीक है, सबसे पहली बात ये, अपनी मशीन को साफ़ रखें। सबसे ज़्यादा जब मशीन में प्रॉब्लम होती है, ख़राब होती है, तो इसके शटल में दिक्कत होती है, क्योंकि धागा जो होता है इसी जगह पर फंसता है। तो चलो फिर सबसे पहले यहीं की बात कर लेते हैं। तो देखिए, मशीन को सबसे पहले मैंने उसके बॉक्स में से निकाल लिया है और यहाँ पर ये होती है शटल इस तरीके से। ठीक है, शटल मैं निकाल लूँगी। और सबसे ज़्यादा जो दिक्कत आती है ना, जब भी धागा फंसता है या मशीन जाम हो रही है, मशीन टाइट हो रही है, सबसे ज़्यादा जो दिक्कत आती है वो इसी एरिया में आती है। पूरी मशीन का जो बैलेंस है इसी जगह से बिगड़ता है। तो हमेशा हमें इस जगह को साफ़ सुथरा रखना चाहिए, इसमें कोई डस्ट नहीं होनी चाहिए, कोई धागा वगैरह नहीं फंसना चाहिए। अगर इसमें धागा फंस जाता है तो मशीन आगे नहीं चलती है, जो हमारा हैंडल होता है वो जाम हो जाता है, सुई ऊपर नहीं ऊपर नीचे नहीं जाती है और ये फंस जाता है। तो चलो फिर सबसे पहले यहाँ का इलाज करते हैं और यहाँ की ट्रिक बताती हूँ कि क्या ट्रिक है जिससे कि हमारा जो ये शटल है हमेशा सही रहेगा और जम जाम नहीं होगा। ठीक है, काफ़ी लेडीज़ को मैंने देखा है कि इसे खोलने में उन्हें प्रॉब्लम होती है। देखिए, बिल्कुल मुश्किल काम नहीं है, इसको खोल के सफाई करना बहुत आसान होता है। और कई लोग होते हैं जिनसे ये वापस शटल जो है ना सेट भी नहीं हो पाता है। तो मैं एक बहुत अच्छी ट्रिक बताऊंगी जिससे कि आपका ये शटल बहुत अच्छे से सेट हो जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर जो दो पेच दिए हुए हैं ना, आपको इसे खोलना है।
हम लेडीज़ मशीन के पुर्जे खोलने में डरती हैं, हम लोग सोचती हैं कि कहीं कुछ गड़बड़ ना हो जाए, लेकिन देखिए ऐसा कुछ नहीं है। जब भी हम किसी चीज़ को ओपन करते हैं ना, ओपन करने से पहले आपको चीज़ों को देख लेना चाहिए कि कौन सी चीज़ कैसे सेट है, तो हमें सेम वैसे ही लगानी होगी। इसलिए डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैंने कहीं देखा है कि लेडीज़ डरती हैं इन चीज़ों को खोलने में। तो देख सकते हैं आप, मैं इसे हटा देती हूँ। तो ये देखिए, ये देखिए कितना डस्ट इसमें जमा हुआ है, क्योंकि मैंने काफ़ी टाइम से मशीन को साफ़ नहीं किया है। आप देख सकते हैं इतनी मोटी लेयर जमती है, देखिए। अब जब ये लेयर जमती है तो ये हमारे इन पार्ट्स में भी गिरती है, जिससे कि हमारी मशीन भारी चलती है और जाम होने लग जाती है। तो ये देखिए, इस कपड़े से साफ़ कर लेंगे इस तरीके से। कितना गंदगी हो रही है, जाम हो रहा है ये चीज़ें। देखिए अभी देखिए इसको खोलना है, इस वाले इसको पुर्जे को, और ये निकल जाएगा। और ये देखिए, ये देखिए कितनी गंदगी इसमें हो रही है। तो यही रीज़न होता है हमारी मशीन का भारी चलना, हमें जो है ना हर पार्ट को साफ़ करना है। ये देखिए इतनी गंदगी जम जाती है। अब ये पूरी चीज़ें मैंने साफ़ कर ली हैं। अब ये जो हमारा पार्ट है ना, इस जगह भी हमें कपड़े से साफ़ करना है इस तरीके से। और आप इसे सेट कर सकते हैं यहाँ पर, या फिर इसको पहले सेट कर लीजिए, फिर इसके बाद इसको लगाइए। ठीक है, इस तरीके से ये जो होल है ये इसके साथ मिलना चाहिए। और ये जो बड़ा वाला पेच है ना, ये इसका है। हो गया, सेट हो गया और बिल्कुल अच्छे से साफ़ हो गया। अब हमें क्या करना है, देखिए मशीन का तेल होता है, मशीन का तेल हम सभी लोग यूज़ करते हैं। साथ में अब मैं यूज़ करने वाली हूँ, ये देखिए जो ये वैसलीन होती है ना, ये यूज़ करेंगे हम इसके साथ, तो इसमें बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर ये देखिए मैं एक कटोरी में ले लूँगी, क्योंकि तेल की महक आ जाएगी फिर इसमें। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर थोड़ी सी, ठीक है, इस तरीके से देखिए मैं थोड़ी सी वैसलीन इसमें निकाल लूँगी, जो कि मुझे बार बार जो पेचकस है ना वो मुझे वैसलीन के इसमें ना डालना पड़े। अब ये देखिए ये है पेचकस। अब मैं यहाँ पर थोड़ी सी इस तरीके से वैसलीन ले लूँगी, ठीक है, और तेल की शीशी को मैं इस तरीके से खोलूँगी और इसको हमें थोड़ा सा इसमें डिप करना है इस तरीके से, ठीक है। अभी देखिए जो हमारे ये है ना, ये देखिए इसमें लगा देना है इसे इस तरीके से।
ये फुल्ली ग्रीस का काम करेगी, खाली तेल नहीं है, पूरी ग्रीसिंग हो जाएगी। सेट कैसे करना है देख सकते हैं यहाँ पर, ये देख सकते हैं इस तरीके से बना हुआ है। तो जो ये है ना, हमें ऑपोजिट साइड लेना है, बिल्कुल इस तरीके से ही। देखिए वो ऐसा है तो ये इधर को होना चाहिए ऐसे, समझ गए। ये देखिए ऐसे। अब हमें इसको सेट करना है। तो ऐसे करने के बाद एक बार हम देखेंगे सुई घुमा के कि घूम रही है सही से, नहीं घूम रही। तो ये देखिए अगर ये इस तरीके से लग रही है ना, इसका मतलब आपका शटल सही नहीं लगा है। जब हम सुई घुमाएंगे, सुई अच्छे से नीचे आ जाए तो हमारा शटल सही लगा है। यहाँ पर अभी तो ये देखिए अच्छे से सुई लगाए ना शटल को, तो दोनों पेचों को साथ साथ लगाएं। ये नहीं कि एक पेच पहले लगा दिया फिर दूसरा, नहीं, दोनों को सेट करें अपनी अपनी जगह पर, जो कि टेढ़ा मेढ़ा ना हो। तो ये देखिए आधे आधे दोनों लग गए हैं। अब मैं इस तरीके से फिंगर से सपोर्ट दे के इस तरीके से घुमा दूँगी। अब थोड़ा इसको लगाइए फिर इसको लगाइए। अगर एक ही साइड पहले आप पेच कस देंगे ना तो ये एक तरफ टाइट हो जाएगी और टेढ़ा हो जाएगा शटल। तो इस तरीके से आधा आधा करके, तो ये देखिए, ये देखिए कितनी हल्की लग रही है ये मशीन। इसमें ग्रीसिंग हो जाए, खाली तेल डालने से नहीं होता। ये देखिए कितनी सॉफ्ट लग रही है। ले लिया यहाँ पर वैसलीन इस तरीके से, और यहाँ पर मैं इसको डिप करूँगी इसमें। और ये देखिए ये मैंने नीचे किया हुआ है, तो यहाँ पर कितने आराम से चल रही है। सेम यही देखिए इस जगह पर भी करना है। यहाँ पर देखिए मैंने थोड़ी वैसलीन लगा दी है और इसमें फिर मैं ऑयल डाल दूँगी, इसे अंदर डाल दूँगी। इसको भी हमें यहाँ पर साफ करना है। ये ये देखिए ये जो पुर्जे हैं ना, और ये इधर जो दूसरा इधर की साइड है, यहाँ पर भी मैं इस तरीके से वैसलीन लूँगी और यहाँ पे भी मैं लगा दूँगी। ये देखिए बहुत अच्छे से ग्रीसिंग हो जाएगी आपकी मशीन।
को पलट लिया है और यहाँ पर भी जितनी गंदगी है उसको मैं साफ़ कर लूँगी। वैसे तो मशीन साफ़ है बिल्कुल, ये देखिए। इन सभी में हमें यही करना है, थोड़ी थोड़ी वैसलीन इस तरीके से, ये देखिए, ये देखिए बहुत अच्छे से ऑयलिंग हो गई है। और इस जगह पे तो हम पहले ही लगा चुके हैं, साफ़ कर चुके हैं उसे। तो अब हम जब मशीन चलाएंगे ना तो बहुत अच्छी मशीन चलेगी। तो इतने बढ़िया से ये मशीन चकाचक हो गई है।
तो देखा आपने, हम घर पर ही अपनी मशीन को सर्विस कर सकते हैं। इसी तरह से मशीनों की सर्विसिंग होती है। कहीं थोड़ा सा टाइम लगाकर और थोड़ी सी कुछ चीज़ घरेलू चीज़ें ही यूज़ करके कितनी अच्छे से हमने मशीन को घर पे ही ठीक कर लिया है। तो आगे से जब भी आपकी मशीन भारी चले या धागा फंस जाए या इसमें कोई इस तरीके की दिक्कत हो, आवाज़ कर रही है, फंस रही है, टाई बहुत ज़्यादा भारी हो गई है चलने में, तो आप ये अगर ट्रिक करेंगे तो आपकी मशीन हंड्रेड परसेंट ठीक रहेगी और सालों साल आराम से चलेगी। तो मेरी तो यही ट्रिक है इसको सालों साल अच्छे से चलाने के लिए, जो कि इसे बारह तेरह साल हो चुके हैं। ये मेरी शादी की मशीन है, तो तेरह साल मेरी शादी को हो गए हैं और तेरह साल से ये कंटिन्यू चल रही है। अभी तक ये डॉक्टर के पास नहीं गई है, it means ये मैकेनिक के पास नहीं गई है। तो इस तरीके से आप भी अपनी मशीन को हमेशा हेल्दी रख सकते हैं और बिल्कुल चकाचक रख सकते हैं। तो कैसी लगी ये ट्रिक मुझे कॉमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आशा करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।